आज मैं आप सभी के साथ एक और बहुत ही healthy breakfast recipe share करने वाली हूँ। ये है goli idli की रेसिपी जो कि बहुत ही ज़्यादा टेस्टी, हेल्दी और स्पॉन्जी होती है, जैसा कि आप वीडियो में देख सकते हो, बहुत ही क्विकली बन जाती है। तो टाइम क्यों वेस्ट करते हैं, चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले यहाँ पे मैंने एक कटोरी के जितना सूजी को हल्का सा ड्राई रोस्ट करना है आपको लेके। इसे आप थोड़ा सा ड्राई रोस्ट कर लें बिना घी तेल डाले, ऐसे ही तीन चार मिनट के लिए। इसका कलर नहीं चेंज करना है, बस इसकी नमी दूर हो जाए, बस इतना। भून के उसे निकाल लिया है। अब एक पैन में हमने थोड़ा सा तेल ले लिया है, उसमें कटा हुआ अदरक, प्याज और हरी मिर्ची टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल लें। इसे थोड़ा सा सौटे कर लें, तेल बहुत ज़्यादा डालने की ज़रूरत नहीं है। इसे हम थोड़ा सा सौटे करेंगे, इसे लाल नहीं करना है। इसमें डाल देंगे थोड़ा सा हींग और थोड़ा सा घिसा हुआ नारियल या डेसिकेटेड कोकोनट, यानी कि नारियल का बूरा वगैरह जो भी है आपके पास वो डाल दें। फ्रेश है तो फ्रेश भी डाल सकते हैं, डेसिकेटेड कोकोनट है तो वो भी डाल सकते हैं। इसमें डाल देंगे हम पानी और इसी के साथ थोड़ा सा नमक डालने के बाद ये जो सूजी हमने भून के रखी है इसे डाल देंगे। सूजी डालते ही ये मिक्सचर आपको तुरंत ही गाढ़ा दिखना शुरू होने लगेगा, बिल्कुल इस तरीके से। लेकिन इसे तब तक आपको पकाना है जब तक कि ये एक डो के फॉर्म में ना आ जाए। थोड़ी देर के बाद आपको ये कुछ ऐसा दिखेगा, दो से तीन मिनट के बाद ही, क्योंकि बहुत ही जल्दी सूजी गाढ़ी हो जाती है। जैसे जैसे ये ठंडा होगा वैसे वैसे ये उतना ही गाढ़ा हो जाए। इसे कवर करके हमने पाँच मिनट के लिए छोड़ दिया है, गैस की फ्लेम बंद करके। ये देखिए पाँच से दस मिनट के बाद ये और गाढ़ा हो गया। अब आपने क्या करना है, हाथ में थोड़ा सा तेल या घी लगाएं और इसके छोटे छोटे आपको गोले बना लेने हैं। ये देखने में बहुत ही सुंदर लगते हैं, इवन बच्चे भी बहुत शौक से खाएंगे। इसके छोटे छोटे ऐसे आपको गोले बना लेने हैं। तो इसी तरीके से मैंने बाकी के भी तैयार कर लिए। अब यहाँ पे idli स्टीमर मैंने चढ़ा के रखा है, स्टीम मतलब इसमें होने लगा है। अब इसमें आप कोई ऐसे छन्नी वाली प्लेट रख दीजिए और ये गोलियाँ प्लेस कर दीजिए और इसे दस मिनट के लिए आपको स्टीम कर लेना है। इसे कवर कर दें और स्टीम कर लें। दस मिनट के बाद ये अच्छे से स्टीम हो चुके हैं। अब आपने क्या करना है, थोड़ा सा तेल लेना है, थोड़ा सा इसमें हम राई यानी कि सरसों के दाने डालेंगे, थोड़ा सा ज़ीरा डालेंगे, थोड़ा सा हम इसमें उड़द दाल डालेंगे और चना दाल भी हमने डाल दिया है। दोनों ही कच्ची दालें हैं, मतलब आधा छोटा चम्मच के जितना। थोड़ा सा काजू डालेंगे और इसी के साथ इसमें हम डाल देंगे कड़ी पत्ता। कड़ी पत्ता ज़रूर डालें, इससे बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। और इसे सौटे कर लेंगे। काजू बहुत ही जल्दी ब्राउन हो जाते हैं, इस वजह से ज़्यादा नहीं भूनना है। इसमें डाल देंगे एकदम चुटकी भर के जितना हल्दी थोड़ा सा आप चाहें तो लाल मिर्च पाउडर भी डाल सकते हैं टेस्ट के अकॉर्डिंग। और इसमें हम डाल देंगे हमारी गोलियाँ जो हमने स्टीम करके रखी हैं। ये goli idli की रेसिपी इतनी ज़्यादा टेस्टी और इतनी ज़्यादा मतलब देखने में भी बहुत सुंदर होती है और खाने में बेहद टेस्टी होती है। एक बार तो आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। ऐसे आपको इसको अच्छे से मिला लेना है तड़के के साथ। इसमें डाल देंगे थोड़ा सा ऊपर से और नमक एडजस्ट करने के लिए। हमने गोली बनाते वक्त भी नमक डाला था सूजी वाले डो में। अच्छे से मिक्स कर लेंगे और बस ये ऑलमोस्ट रेडी है। आप चाहे तो लास्ट में इसमें खूब ढेर सारे फ्रेश हरे धनिया पत्ते डाल दीजिए फ्रेशनेस के लिए, बहुत ही टेस्टी लगते हैं। ऊपर से थोड़ा सा हम नींबू डालेंगे और वापस से मिक्स कर लेंगे। नींबू सबसे लास्ट में डालिए, शुरुआत में मत डालिए, जब आपकी ये बन जाए उस पॉइंट पे डालें, क्योंकि होता है कभी-कभी नींबू का रस अगर पहले डाल देंगे तो कड़वापन आ जाता है। ये धनिया पत्ते मैंने डाल दिए और ये हमारी goli idli बिल्कुल रेडी है। लग रही है ना कितनी सुंदर। तो आप ये रेसिपी ज़रूर ट्राई कीजिए और मुझे कमेंट करके बताइए कि आपके फैमिली में ये सबको कैसी लगी और आप किस जगह से मेरा ये वीडियो देख रहे हैं वो भी अपना शहर का भी नाम बताना ना भूलें। मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें इसी तरीके की और भी रेसिपीज़ के लिए। मैं मिलती हूँ नेक्स्ट टाइम एक नई रेसिपी के साथ नए दिन। तब तक के लिए take care, bye bye and enjoy this recipe.